नमस्कार, आज din bhar ki badi khabron में आपका स्वागत है। आज din bhar ki badi khabron में बात होगी विदेश मंत्री s Jaishankar ने America को लेकर क्या कहा। बात करेंगे Jaishankar के उस बयान का जिसमें उन्होंने कहा Bharat Ko chhodkar duniya के सभी देश ameriki chunav से घबराए हुए हैं। फिर बात करेंगे supreme court के delhi sarkar को दिए निर्देश पर और अंत में बात करेंगे justice khanna के ऐतिहासिक फैसलों पर और बने हैं इक्यावनवें न्यायाधीश justice khanna के जीवन पर। लेकिन इससे पहले एक नज़र आज की महत्वपूर्ण सुर्खियों पर क्या है। अमेरिकी डॉलर के मुकाबले भारतीय रुपए के गिरने का सिलसिला लगातार जारी है। Somwar को भारतीय रुपया अमेरिकी डॉलर के मुकाबले अब तक के सबसे निचले स्तर चौरासी दशमलव तीन आठ रुपये तक पहुंच गया है। एक है तो सेफ है के नारे पर राहुल गांधी ने कहा, आम लोग कब सेफ होंगे modi जी, आप तो बस एक अडानी को सेफ करने में लगे हुए हैं। यह भयावह तस्वीर और खबर भारतीय रेलवे की है, जो लंबी लापरवाही और अपेक्षा और जानबूझकर की गई कम भर्तियों का परिणाम है। Bhartiya videsh mantri s Jaishankar ने रविवार को कहा कि भारत उन देशों में से नहीं है जो ameriki राष्ट्रपति चुनाव में Kamla Haris के हार जाने के बाद डोनाल्ड ट्रंप के व्हाइट हाउस में लौटने से घबराए हुए हैं। Jaishankar ने मुंबई में आदित्य बिरला ग्रुप के छात्रवृत्ति कार्यक्रम के रजत समारोह में बोलते हुए कहा, मैं जानता हूं कि आज बहुत सारे देश America को लेकर घबराए हुए हैं। पश्चिम से पूर्व की ओर शक्ति संतुलन में बदलाव के बीच वैश्विक शक्ति गतिशीलता में बदलाव के बारे में पूछे गए एक प्रश्न के उत्तर में Jaishankar ने कहा, हाँ, बदलाव हुआ है, हम खुद इस सवाल का उदाहरण हैं। अगर आप हमारे आर्थिक वजन को देखें, हमारी आर्थिक रैंकिंग को देखें, यहाँ तक कि भारतीय कॉरपोरेट, उनकी पहुंच, उनकी मौजूदगी, भारतीय पेशेवरों को देखें जिनके बारे में मैंने बात की है, तो इसमें कोई संदेह नहीं है कि पुनर्संतुलन हो रहा है। उन्होंने बताया कि यह परिवर्तन अपेक्षित था और मेरे विचार से यह अपरिहार्य भी था, क्योंकि औपनिवेशिक काल के बाद जब इन देशों को स्वतंत्रता मिली तो उन्होंने अपनी नीतियां स्वयं बनाने शुरू की और फिर उनका विकास होना तय था। फिर भी Jaishankar ने बताया कि पश्चिमी औद्योगिक राष्ट्र वैश्विक स्तर पर महत्वपूर्ण प्रभाव बनाए रखते हैं, लेकिन एक बात याद रखें, पुरानी पश्चिमी अर्थव्यवस्थाएं, पुरानी औद्योगिक अर्थव्यवस्थाएं वे खत्म नहीं हुई हैं, वह अभी भी मायने रखती हैं, वह अभी भी प्रमुख निवेश लक्ष्य हैं, वह बड़े बाजार हैं, मजबूत प्रौद्योगिकी केंद्र हैं, नवाचार के केंद्र हैं। इसलिए बदलाव को पहचानना है, लेकिन हमें बहकना नहीं चाहिए और इसे बढ़ा चढ़ाकर नहीं बताना चाहिए। हाल ही में हुए ameriki राष्ट्रपति चुनाव के भारत America संबंधों पर पड़ने वाले प्रभाव के बारे में पूछे जाने पर Jaishankar ने बराक ओबामा से लेकर डोनाल्ड ट्रंप और जो बाइडन तक ameriki राष्ट्रपतियों के साथ मजबूत संबंध स्थापित करने की pm modi की निरंतर क्षमता पर प्रकाश डाला है। उन्होंने कहा, मुझे लगता है कि राष्ट्रपति ट्रंप द्वारा की गई पहली तीन कॉल में प्रधानमंत्री modi भी शामिल थे। प्रधानमंत्री modi ने वास्तव में कई राष्ट्रपतियों के साथ तालमेल बनाया है। जब वो पहली बार डीसी आए थे तब ओबामा राष्ट्रपति थे, फिर ट्रंप, फिर बाइडन। Jaishankar ने अपने जवाब में कहा, पीएम मोदी जिस तरीके से रिश्ते निभाते हैं और बनाते हैं वह स्वाभाविक है कि इससे बहुत मदद मिलती है। 5 नवंबर को राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार कमला हैरिस के खिलाफ रिपब्लिकन पार्टी के राष्ट्रपति उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप की जीत ने व्हाइट हाउस में उनकी वापसी सुनिश्चित कर दी है। 6 नवंबर को पीएम मोदी ने मित्र डोनाल्ड ट्रंप के साथ टेलीफोन पर बातचीत में उनके राष्ट्रपति पद की जीत और रिपब्लिकन पार्टी की कांग्रेस में सफलता दोनों के लिए बधाई दी थी। प्रधानमंत्री मोदी ने ट्रंप के नेतृत्व और दूरदर्शिता में अमेरिकियों के दृढ़ विश्वास को स्वीकार किया। उन्होंने सितंबर 2019 में वेस्टर्न में आयोजित मोदी कार्यक्रम और फरवरी 2020 में अहमदाबाद में आयोजित नमस्ते ट्रंप कार्यक्रम जैसे महत्वपूर्ण कार्यक्रमों को याद किया। supreme court ने सोमवार को दिल्ली पुलिस को फटकार लगाते हुए कहा कि पुलिस ने पटाखों के बिक्री पर प्रतिबंध लगाने के शीर्ष अदालत के आदेश को गंभीरता से नहीं लिया और दोहराया कि प्रदूषण मुक्त जीवन जीने का अधिकार एक मौलिक अधिकार है। अदालत ने पुलिस के प्रयासों को अपर्याप्त बताते हुए कहा कि वे केवल कच्चे माल ही जब्त कर पाए थे। न्यायमूर्ति अभय एस ओका और न्यायमूर्ति जॉर्ज मसीह की पीठ ने पुलिस आयुक्त को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली एनसीआर में पटाखों पर प्रतिबंध को लागू करने के लिए एक विशेष प्रकोष्ठ स्थापित करने का निर्देश दिया है। उन्होंने कहा, हम दिल्ली पुलिस के आयुक्त को पटाखों पर प्रतिबंध को प्रभाव तरीके से लागू करने और उसको सुनिश्चित करने के लिए प्रकोष्ठ गठित करने के निर्देश देते हैं। पीठ ने कहा, हम दिल्ली पुलिस आयुक्त को निर्देश देते हैं कि वह एक व्यक्तिगत हलफनामा दाखिल करे जिसमें प्रतिबंध लागू करने के लिए उनके द्वारा उठाए गए कदम का ब्यौरा हो। सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि उसका मानना है कि कोई भी धर्म ऐसी गतिविधियों का समर्थन नहीं करता जो प्रदूषण में योगदान देती हो या सार्वजनिक स्वास्थ्य से समझौता करती हो। सर्वोच्च न्यायालय ने कहा, प्रदूषण मुक्त वातावरण में रहना हमारा अधिकार है और ये संविधान के अनुच्छेद 21 के तहत एक मौलिक अधिकार भी है। प्रथम दृष्टया हमारा मानना है कि कोई भी धर्म ऐसी गतिविधियों को बढ़ावा नहीं देता जो प्रदूषण को बढ़ावा दे या लोगों के स्वास्थ्य से समझौता करे। अदालत का यह फैसला उन रिपोर्ट के आने के बाद हुआ है जिनमें बताया गया है कि इस दीपावली में दिल्ली प्रदूषण का स्तर पिछले सालों के मुकाबले रिकॉर्ड पर पहुंच गया है। दिल्ली प्रदूषण नियंत्रण समिति ने पहले ही 1 जनवरी 2025 तक पटाखों के निर्माण कार्य, भंडारण, बिक्री और उनके उपयोग पर प्रतिबंध लगाने के आदेश को जारी कर दिया है और दिल्ली पुलिस को इस पर प्रतिबंध लगाने के लिए काम सौंपा गया है। सोमवार सुबह दिल्ली की वायु गुणवत्ता बहुत खराब रही है, जिसकी कुल ए क्यू आई तीन सौ उनचास रहा है। सफर इंडिया के आंकड़ों के अनुसार शहर भर के अस्पतालों ने श्वसन संबंधी मामलों में वृद्धि हुई है और इसकी सूचना दी है। पहले से श्वास संबंधित समस्या नहीं रखने वाले लोगों में भी सांस की समस्या हो गई है। शहर में घना धुआं छाया हुआ था और कलिंदी कुंज में यमुना नदी पर जहरीला झाग दिखाई दे रहा था। कई इलाकों में ए क्यू आई रीडिंग उल्लेखनीय रूप से हाई थी और श्री अरविंदो मार्ग पर 206 से लेकर आनंद विहार में 385 तक के आंकड़े लिए गए थे।
डॉक्टर ने चेतावनी दी कि प्रदूषण सार्वजनिक स्वास्थ्य को गंभीर रूप से प्रभावित कर रहा है, खासकर बच्चों और बुजुर्गों के बीच। supreme court के कई ऐतिहासिक फैसलों में अहम भूमिका निभाने वाले जस्टिस संजीव खन्ना ने सोमवार को भारत के इक्यावनवें मुख्य न्यायाधीश के तौर पर शपथ ली है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने उन्हें राष्ट्रपति भवन में शपथ दिलाई है। वह जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ की जगह लेंगे, जिनका चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के तौर पर शुक्रवार को कार्यकाल खत्म हो गया। केंद्र ने 16 अक्टूबर को मुख्य न्यायाधीश चंद्रचूड़ की सिफारिश के बाद 24 अक्टूबर को न्यायमूर्ति खन्ना की नियुक्ति को आधिकारिक रूप से अधिसूचित किया था। शुक्रवार को न्यायमूर्ति चंद्रचूड़ का मुख्य न्यायाधीश के रूप में अंतिम कार्य दिवस था और उन्हें शीर्ष अदालत और उच्च अदालत के न्यायाधीशों, वकीलों और कर्मचारियों द्वारा भव्य विदाई दी गई थी। चौंसठ वर्ष की आयु में न्यायमूर्ति खन्ना भारत के मुख्य न्यायाधीश के रूप में छह महीने का कार्यकाल पूरा करेंगे और उनके 13 मई 2025 को सेवानिवृत्त होने की उम्मीद है। न्यायमूर्ति संजीव खन्ना supreme court के कई ऐतिहासिक फैसलों का हिस्सा रहे हैं, जिसमें चुनावी बॉन्ड योजना को खत्म करना और अनुच्छेद 370 को निरस्त करने के फैसले को बरकरार रखना शामिल है। उनके उल्लेखनीय फैसलों में चुनाव में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनों के इस्तेमाल को बरकरार रखना भी शामिल है। justice khanna के बेंच ने ही अरविंद केजरीवाल को लोकसभा चुनाव के दौरान प्रचार करने के लिए अंतरिम जमानत प्रदान की थी। इन सभी खबरों के बीच क्या नई बात सामने आती है और कौन सी महत्वपूर्ण खबरें अभी बाकी है और क्या-क्या बात सामने आती है, इसको लेकर हमारी नज़र बनी हुई है। आप हमारे साथ जुड़े रहिए और देखते रहिए sarn india। तब तक आप अपनी राय हमारे साथ साझा कर सकते हैं। मिलते हैं अगले दिन। नमस्कार, जय हिंद।